आज के किचन टिप्स है बहुत ही काम के, सिर्फ दो किचन टिप्स है और बहुत ही काम आने वाले हैं। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि मिट्टी के बर्तन को कैसे क्लीन करें, कैसे यूज़ करें और नया जब खरीद के लाते हैं तो उसे कैसे हम रखें। Welcome to my channel, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की किचन टिप्स आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो सबसे पहला है मटर को लेकर। देखिए अभी जो सर्दी का मौसम में मटर बहुत अच्छे आते हैं और अभी इसका सीज़न थोड़ा ख़त्म ही होने वाला है, कहीं-कहीं तो अब तक ख़त्म भी हो जाता है और कहीं-कहीं लंबे लंबे टाइम तक मिलते हैं मटर। तो अभी सर्दियों के सीज़न में जब मटर आए ना तो इन्हें हम स्टोर करके रख लेंगे ताकि गर्मियों में भी इसका मज़ा ले सके। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने यहाँ पर चार के जी मटर को छील लिया है और मटर छीलते टाइम एक बात का ध्यान रखिए कि थोड़े से भी सड़े गले जो मटर होते हैं ना वो निकाल दीजिए। देखिए मैंने देख के छीला था, फिर भी कुछ इस तरीके से पीले धब्बे वाले हैं तो इन्हें हम निकाल देंगे क्योंकि हमें अच्छे से स्टोर करके रखना लंबे टाइम के लिए, तो ये सब हमें सफाई देख के करनी है। तो यहाँ पर चार के जी मटर को मैंने छील के अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने ले लिया एक पतीला और इसमें मैंने आधा पानी भर लिया है और इसे हम गर्म होने देंगे। गर्म नहीं, इसे हमें अच्छी तरीके से उबलने देना है। तो देखिए यहाँ पर ढक्कन बंद कर देते हैं और इसे उबलने देते हैं। जब पानी में उबाल आ जाएगा तब इसमें हम मटर डाल देंगे। जो हमने मटर छील के रखे हैं ना वो हम डाल देंगे। उबलते पानी में ही डालिएगा, ऐसा मत कीजिएगा कि पानी चढ़ाया और फटाफट उसमें मटर डाल दिया, फिर मटर क्या होगा ना ओवर कुक हो जाएगा। हमें इसे पकाना नहीं है, थोड़ा सा इसे हमें एकदम दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसे हमें कुक करना है। बस एक उबाल आ जाए उतना हमें मटर को पकाना है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा एक चीज़ और ऐड कर देते हैं, वो है चीनी, जिसे हमारे मटर में मिठास बनी रहेगी। तो यहाँ पर मैंने चार के जी मटर में एक चम्मच भर के चीनी ले लिया है। इससे कलर भी बहुत अच्छा रहेगा, ग्रीन रहेगा और जो मटर है उसमें मिठास बनी रहेगी। तो चलिए इसे ढक देते हैं और हाई फ्लेम पर इसे एक से दो मिनट के लिए बस छोड़ेंगे, बस एक उबाल आने के लिए, आपको मिनट नहीं रखना है, एक उबाल आ जाए इस तरीके से गैस बंद कर दीजिए और फटाफट इसे हमें ठंडे पानी में डाल देना है। तो ये सब तैयारी आप करके रखिए, ठंडा पानी का एक बोल भर के रखिए और इसे निकाल के फटाफट आप ठंडा पानी में डाल दें, क्योंकि हमें इसे पकाना नहीं है। अगर ये ज़्यादा पक जाएगा तो जब हम इसे स्टोर करेंगे तो सारे दब जाएंगे, एकदम हलवा जैसा हो जाएगा, तो इसे ज़्यादा कुक मत होने दीजिएगा। तो इस तरीके से सारे मटर को हम ठंडे पानी में डाल देंगे और ठंडा पानी में डालने के बाद इसे हम छान लेंगे। एक जाली वाले बर्तन में छान के और साफ़ कपड़े के ऊपर इस तरीके से हम बिछा देंगे, फैला देंगे सारे मटर को और फैन के नीचे रख देंगे एक से आधा घंटा के लिए, ज़्यादा नहीं, बस इसका पानी सूख जाए इतना हमें इसे सुखा लेना है। तो मैंने यहाँ पे कॉटन का कपड़ा ले लिया और उसके ऊपर मटर को फैला दिया है और इसे हम छोड़ देते हैं फ़ैन के नीचे। थोड़ी देर में मटर जो है ना एकदम ड्राई हो जाएंगे और फिर हम इसे लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए मटर सारे सूख गए हैं।
इस तरीके से कलर भी परफेक्ट है, जैसा मटर हमने फ्रेश लिया था उसी तरीके से है। अब इसे रखने के लिए आप चाहें तो जो आलू भुजिया के पैकेट आते हैं उसमें भर के रख सकते हैं, नहीं तो इस तरीके की जीपलॉक बैग आती है छोटे छोटे उसमें भर के रखिए। यहाँ पर मेरे पास जीपलॉक बैग है, बड़े और छोटे दोनों साइज़ के, तो मैंने बड़े वाले साइज़ लिया है और सबसे छोटा वाला हो तो उसमें भी रख सकते हैं। इसमें क्या फ्रिज में रख, फ्रीजर में जब हम रखते हैं ना तो आसानी से ये आ जाते हैं और जितनी हमें ज़रूरत होती है हम निकाल के यूज़ कर सकते हैं। बड़े वाले जरी में रखने से क्या होता है ना, उसे बार बार खोलो और फिर मटर जब निकालते हैं फिर यूज़ करते हैं तो उसमें एक हवा सी चली जाती है, फिर वो मटर ख़राब होने लगते हैं। तो इस तरीके से छोटे छोटे पाउच बना के रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, स्पेस भी कम रहेगा और जितना हमें यूज़ करना है हम उतना निकालेंगे और बाकी अच्छे से रहेंगे। तो ये साल भर के लिए मटर स्टोर करके आप रख लीजिए इस प्रोसेस से। इस टिप्स को अपनाइएगा ज़रूर, बहुत काम आएगा। तो तो हमारा अगला यूजफुल टिप्स है मिट्टी के बर्तन को लेकर। देखिए मैंने मिट्टी का एक हांडी लेके आया था, इसके ऊपर ढक्कन भी है और ये पूरा नया ही है, मैंने इसे अभी यूज़ नहीं किया है। आप लोगों को मैं आज इसके कुछ टिप्स बता रही हूँ कैसे इसे रखना है और फर्स्ट टाइम जब लेके आए थे इसे कैसे यूज़ करें। हम नॉर्मली क्या करते, कोई भी बर्तन स्टील का हो या कुछ भी बर्तन धो के ला के हम क्या करते हैं उसमें कुकिंग करने लगते हैं, बट मिट्टी के बर्तन में ऐसा नहीं होता है। उसे आपको अच्छे से क्लीन करने के बाद रात भर के लिए इस तरीके के पानी भरे बर्तन में रात भर छोड़ दीजिए, या तो बाल्टी ले लीजिए या टब ले लीजिए और इसे ना हमें रात भर के लिए छोड़ना है। तो अच्छे से हम पानी भर देंगे, ये आधा ही डिप है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ कि ये अच्छे से डूब जाए। तो इस बात का ध्यान रखिए कि पानी हमें पूरा ऊपर तक भरना है कि ये अच्छे से डिप रहे। और देखिए इसमें ना छोटे-छोटे बबल्स आ रहे हैं, तो जैसे ये पानी के अंदर जाता है ना तो इस तरीके से पानी को सारा सोखने लगता है और ये छोटे-छोटे इसमें बबल्स बन रहे हैं, तब इसे हम रात भर के लिए छोड़ देते हैं। और आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है, टिप्स अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। और यहाँ पे देखिए मैंने इसे रात भर के लिए रख दिए थे और ये अच्छे से मतलब पानी जो है ना सोख लिया है और इसे हम पानी में से निकाल देंगे। अब इसे हम क्लीन करेंगे, तो क्लीन करने के लिए कोई साबुन सरफ की ज़रूरत नहीं है, बस नमक डालना है और जो सॉफ्ट वाला स्क्रबर होता है ना स्पॉन्ज वाला, वो हमें ले लेना है। तो यहाँ पर मेरे पास ये वाला है, बस नमक डाल के और इसे अच्छे से हमें साफ़ कर देना है और कुछ यूज़ नहीं करना है सफाई करने के लिए, नमक से ही इसकी स्क्रबिंग करनी है। मिट्टी के बर्तन नॉर्मली नमक से ही क्लीन किए जाते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट टाइम जब भी आप लेके आए तो उसे नमक से अच्छी से क्लीन ज़रूर करें, रात भर के लिए पानी में डिप ज़रूर करें और इसे अच्छे से वॉश करने के बाद भी हम इसे अभी खाना नहीं बनाएंगे, इसे हम अभी रखेंगे धूप में। कम से कम एक दिन के लिए इसे अच्छी से धूप में रख दीजिए। एक दिन के बाद इसमें हम खाना बनाना स्टार्ट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर 24 घंटे के लिए इसे धूप में रख दिया था। इस तरीके से न्यूज़पेपर बिछा के बहुत सारे लोग क्या करते हैं इसमें तेल लगा के धूप में रख देते हैं, बट मैंने तेल नहीं लगाया है क्योंकि बाहर बहुत तेज़ हवा चल रही थी। जैसे मैं तेल लगाऊंगी और सारे धूल इसके ऊपर आके चिपक जाएंगे। तो जब ये धूप अच्छी तरीके से इस लग जाएगी, उसके बाद हम इसमें तेल डालेंगे। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, सरसों तेल ले लीजिए, रिफाइंड तेल ले लीजिए और हमें इस तरीके से जो हांडी है उसके चारों तरफ हमें तेल लगा देना है, आगे पीछे दाएं बाएं अच्छे से हमें ग्रीस करना है तेल लगाकर। अगर आपको पता है कि मिट्टी के बर्तन में पहले तेल लगाते धूप में रखते तो आप कर सकते हैं, बट मेरे यहाँ बहुत तेज़ हवा थी इसलिए मैंने पहले नहीं लगाया। और ये हांडी तैयार है खाना बनाने के लिए। तो चलिए इसमें कुछ बनाते भी हैं। तो अब गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ गैस मैंने ऑन कर दिया है और थोड़ा सा हम हांडी को गर्म होने देंगे। आज हम इसमें बनाएंगे जीरा राइस। तो मैं यहाँ पर आज सब्जी नहीं बनाने वाली हूँ, जीरा राइस बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है तेल और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे घी। तो कुकर में तो बनाते ही हैं, पतीले में भी बनाते हैं। आज हम बनाएंगे मिट्टी के बर्तन में जीरा राइस। सेम प्रोसेस करना है हमें। जब तेल घी थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद इसमें हम जीरा डाल देंगे। एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। और ये जो बर्तन है ना एकदम भारी है, ऐसा नहीं है कि पतले, कुछ जो हांडी होते हैं पतले होते हैं तो खाना थोड़ा सा उसमें जलने लगता है। ये हल्का वाला नहीं है, थोड़ा सा हैवी वाला है। और इसमें कुकिंग करना बहुत ही आसान है। मतलब जो हम स्टील के हो या फिर कॉपर के हो, एल्यूमिनियम के, जो भी बर्तन हम लेके आते हैं ना, तो उसे हमें अच्छे से क्लीन करना होता है। खाना बनाने के बाद भी अच्छे से रगड़ना पड़ता है। मिट्टी के बर्तन में इतना कोई झंझट नहीं होता है। और यहाँ पर मैंने काजू थोड़ा सा डाला है, चावल को अच्छे से धो के रख दिया था और मैंने जितना चावल लिया उससे दुगना मैंने पानी डाल दिया है। और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे ढक्कन बंद करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब एक उबाल आ जाएगा तो गैस हम कम कर देंगे। अभी मैंने हाई रखा है और एक उबाल आ गया है तो एक बार मैं इसे मिक्स कर देती हूँ और फ्लेम को कर देती हूँ लो और इसे धीमी धीमी आंच पे हम जीरा राइस को पकने देंगे। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने चावल को पकने के लिए रखा था वो अच्छे से कुक हो गया है। एक बार मैं आपको चला के दिखा देती हूँ। अभी भी ये बहुत गर्म है, तो हम जब जीरा राइस बनाते हैं तो फटाफट उसे चलाते नहीं, नहीं तो बहुत ज़्यादा टूट जाएंगे। बट मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर दिखा रही हूँ, चावल तो हमारा बन गया है। और देखिए मैंने चावल तो बना के खा लिए। अब इसकी क्लीनिंग करने के लिए क्या करना है, आप इसमें पानी डालिए भरपूर और इसको नमक और थोड़ा सा नींबू डाल के अच्छे से स्क्रब कर लीजिए। फिर से इसे सुखा के और थोड़ा सा तेल लगा के आप इसे स्टोर कर सकते हैं। तो प्लीज़ आपको टिप्स अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। अगर आप फेसबुक से पेज से देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ।